Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, आज आप सभी लोगों की फेवरेट ट्रायोलॉजी यानी कि How To Train Your Dragon का फाइनल इंस्टॉलमेंट है। इससे पहले मैंने अपने चैनल पे दोनों पार्ट ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखे हैं, जहां पे हमने ड्रैगन्स के बारे में देखा था और इसी के साथ में ड्रैगन्स का बुरा चाहने वाले लोगों के बारे में भी जाना था। वहीं से कहानी आगे बढ़ती है। वाइकिंग्स अब इतने स्ट्रॉन्ग बन चुके थे कि अगर उन्हें कभी भी पता चलता था कि ड्रैगन्स को कोई पकड़ के लेके जा रहा है तो वो उस शिप पे अटैक कर देते थे। कहानी उसी सीन पे आती है। वाइकिंग्स एक ऐसे शिप पे थे जहाँ पे ड्रैगन्स को पकड़ के कहीं ले जाया जा रहा था। इन लोगों में इतनी ट्यूनिंग अभी भी नहीं थी कि ये एक दूसरे की हेल्प करके अच्छी खासी फ्रेंडशिप से सारा काम कर सके, बल्कि ये लोग अपने ड्रैगन्स पे ज्यादा बिलीव करते थे। वाइकिंग्स यहाँ पे काम कर रहे सारे गार्ड्स को मार के हर एक ड्रैगन को फ्री कर देते हैं और उसके बाद में इन ड्रैगन्स को भी अपने साथ घर ले आते हैं, यानी कि बर्क में। अब बर्क के अंदर पहले से कहीं ज्यादा ड्रैगन्स बढ़ चुके थे, यानी कि कैपेसिटी से भी कहीं ज्यादा। इसी कारण कुछ न कुछ गड़बड़ियां होती रहती थी। गोबर इस चीज का डिस्कशन हिकअप से करता है और कहता है कि तुम अब यहाँ के लीडर हो तो तुम्हें सोचना पड़ेगा, तुम रोज रोज ऐसे हर जगह से ड्रैगन उठा के यहाँ नहीं ला सकते हो। तो हिकअप कहता है कि ड्रैगन से ही हम लोग हैं, अगर हम लोग इन्हें नहीं बचाएंगे तो फिर इन्हें कौन बचाएगा, और रहा सवाल जगह का तो उसके बारे में मैं सोच लूंगा। कहानी का अगला सीन पहुंच जाता है एक ऐसे इंसान पे जो इस मूवी का फाइनल विलन है। इस विलन का नाम है ग्रिमिल। ये जैसे ही वहाँ पे खड़े लोगों से मिलने के लिए आगे बढ़ता है तो इसकी ड्रैगन उन लोगों पे अटैक कर देते हैं। इन लोगों का मेन काम था ड्रैगन हंटिंग का, यानी कि ड्रैगन्स को ढूंढना या तो उन्हें अपनी आर्मी में शामिल कर लेना या फिर उन्हें मार डालना। तब वहाँ पे खड़े लोग ग्रिमिल को बताते हैं कि यहाँ पे सिर्फ बर्क बचा हुआ है जिसका लीडर है हिकअप, स्टोइक का बेटा। वो धीरे धीरे सारे ड्रैगन्स को हम लोगों से चुराता जा रहा है और खुद की बड़ी सी टीम बनाता जा रहा है। वो एक छोटा बच्चा है, ना कि कोई ड्रैगन सेवियर। यहाँ हिकअप को अपना पास्ट याद आता है जहाँ पे वो अपने फादर स्टोइक के गोद में था। उसके फादर उसे बताते हैं कि जहाँ तक तुम्हारी नजर जा रही है वहाँ तक वाइकिंग्स का राज है, इन सभी लोगों को हमें बचाना है, तुम जब बड़े हो जाओगे तो ये काम तुम्हें करना है। इसी के साथ में स्टोइक हिकअप को बताते हैं कि यहाँ पे एक हिडन वर्ल्ड है, लोग कहते हैं कि ये ड्रैगन्स का घर है, सारे ड्रैगन्स वहीं से आते हैं, लेकिन जो भी वहाँ पे गया है वो वापस नहीं आया है। कुछ नाविक जो लौट के आए हैं वो बताते हैं कि ये ड्रैगन वर्ल्ड इतना बड़ा है कि जितना लोगों ने कभी सोचा भी नहीं है। वहाँ पे इतनी स्पीशीज मिलेगी ड्रैगन की जो कभी हमने ना देखी है ना सोची है। इसके बाद में स्टोइक हिकअप को बताता है कि मैं इस जगह को हमेशा से ढूंढ रहा था, अगर मुझे ये जगह कभी मिल गई तो मैं उसके दरवाजे हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दूंगा, ताकि ना तो ड्रैगन्स हमारे ह्यूमन वर्ल्ड में आए और ना ही हम लोग उन्हें कभी मारे। यही सारी चीजें सोचता हुआ हिकअप एक आइलैंड पे बैठा था और मैप के अंदर उसे हिडन वर्ल्ड को ढूंढने की कोशिश कर रहा था और तभी वहाँ पे एस्ट्रिड पहुंच जाती है। एस्ट्रिड और हिकअप के बारे में अभी भी जगह को लेकर ही बात चल रही थी कि आखिर हम इतने सारे ड्रैगन्स को कहाँ पे रखेंगे। तो हिकअप हिडन वर्ल्ड के बारे में एस्ट्रिड को बताता है। एस्ट्रिड इस चीज में हिकअप को सपोर्ट ही करती है।
यहाँ पे टूथलेस और स्ट्रॉम फ्लाई आपस में खेल रहे थे और तभी जाने का समय था, लेकिन वहाँ पे तभी टूथलेस फॉरेस्ट के अंदर चला जाता है। वो जब आगे बढ़ रहा था तो उसे एक और फीमेल नाइट फ्यूरी मिलती है। वो उसके पास आगे बढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही उस दूसरी नाइट फ्यूरी को इंसानों की भनक लगती है, वो वहाँ पे फायर ब्लास्ट कर देती है, क्योंकि वहाँ पे हिकअप और एस्ट्रेट खड़े थे और ये दोनों बताते हैं कि ये नाइट फ्यूरी नहीं हो सकती है, बल्कि ये उस स्पीशीज की है का नाम हम लाइट फ्यूरी रखेंगे। लेकिन वो लाइट फ्यूरी कब आसमान में गुम हो जाती है वो किसी को नहीं दिखता। अगले सुबह हिकअप ये सारी बात गोबर और वालका को बताता है कि हमने नाइट फ्यूरी की स्पीशीज की एक और ड्रैगन देखी है और वहाँ पे टूथलेस अलग अलग तरह की हरकतें करने लगता है। इससे वहाँ पे खड़े सारे हिकअप के दोस्त बोलते हैं कि ये तो गया, यानी कि तुम्हारे टूथलेस को तो प्यार हो गया है। इसके बाद में हिकअप और उसका एक दोस्त जंगल में वापस से जाते हैं। टूथलेस यहाँ पे फिर से लाइट फ्यूरी को ढूंढने की कोशिश कर रहा था। इसके बाद में हिकअप को वहाँ पे एक वेनम एरो मिलता है और इसी के साथ में उसे एक बड़ा ट्रैप भी दिखाई देता है। जब वो वापस घर आके सभी लोगों को बताता है कि यहाँ एक वेनम एरो पड़ा था और इसी के साथ में ट्रैप भी था, तो एरेट उस एरो को देख के बताता है कि ये तो ग्रिमिल का है। इसका मतलब है कि वो हमारे इलाके में पहुंच चुका है और हो सकता है कि वो ड्रैगन की तलाश में ही पहुंचा हो। हिकअप और उसके दोस्त आपस में बोलते हैं कि हम लोग किसी से कम नहीं हैं। रात होने पे हिकअप उसी मैप को देख रहा था और तब उसे कुछ आहट होती है। वो आहट और किसी की नहीं बल्कि ग्रिमिल की थी, जो कि हिकअप के घर पे पहुंच चुका था। हिकअप ग्रिमिल से पूछता है कि आखिर तुम्हें क्या चाहिए, तो ग्रिमिल वहाँ बताता है कि मैंने अपने हाथों से नाइट फ्यूरी की पूरी स्पीशीज को खत्म किया था, लेकिन मेरे हाथों से ये आखिरी बच चुका था और मुझे यही वापस चाहिए। ग्रिमिल हिकअप को अंडर एस्टिमेट कर रहा था। इसके बाद में ग्रिमिल ने वो एरो वहाँ पे सो रहे ड्रैगन पे चला दिया था। तो हिकअप ग्रिमिल को बोलता है कि तुमने यहाँ अकेले आके बहुत बड़ी गलती करी। और इसके बाद में हिकअप अपने सारे दोस्तों को बुला लेता है। तो ग्रिमिल हिकअप के ऊपर हंसता है और बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है मैं इतना बड़ा पागल हूँ जो यहाँ पे अकेला आ जाऊंगा। और ग्रिमिल वहाँ पे विसल बजा के अपने ड्रैगन्स को बुला लेता है। ड्रैगन्स के वहाँ आने पे वो अपना वेनम हर जगह छोड़ने लगते हैं और इसी के साथ में वहाँ हर जगह आग लग जाती है। ग्रिमिल वहाँ से भाग निकलता है और वो जो वेनम एरो लगा था वो किसी ड्रैगन को नहीं बल्कि इन्हीं में से एक दोस्त को लगा था। अब यहाँ पे आधी रात में ही मीटिंग बुलाई जाती है जहाँ पे बर्क के सारे लोग थे। इसी के साथ में ये मीटिंग हिकअप ले रहा था। सभी लोग वहाँ पे कहते हैं कि हम उसको एक झटके में मार सकते हैं, बस वो हमारे सामने तो आ जाए। तो हिकअप कहता है कि हमें शांति से काम लेना पड़ेगा। एरिट वहाँ बताता है कि ग्रिमिल को हमें इतना आसान नहीं समझना चाहिए, अगर वो हमें धमकी देके गया है दैट मीन्स वो कुछ ना कुछ जरूर करेगा। हिकअप वहाँ सभी लोगों को समझाता है कि अगर हमें ड्रैगन के साथ शांति से रहना है तो हमें ये जगह छोड़नी पड़ेगी। पहले तो कोई भी इसकी बात नहीं मानता है, लेकिन एस्ट्रिड वहाँ पे सबको शांत करा के कहती है कि हिकअप की एटलीस्ट बात तो सुन लो। और तब ये बात फाइनल होती है कि हिकअप अपने सारे ड्रैगन्स को लेके बर्क को छोड़ देगा। अगली सुबह बर्क के सारे लोग अपनी पुश्तैनी जगह छोड़ के अपने ड्रैगन्स के साथ में काफी दूर निकल आए थे।
बादलों में टूथलेस को वहाँ लाइट फ्यूरी दिखती है, लेकिन अभी टूथलेस उसका पीछा नहीं कर सकता था क्योंकि उसके ऊपर हिकअप की ज़िम्मेदारी थी। सारे ड्रैगन्स इतनी लंबी दूरी तय करके थक चुके थे और अब उन्हें अपनी आँखों के सामने एक ब्यूटीफुल और कैपेसिटी से ज़्यादा बड़ी जगह दिखाई देती है। वहाँ दूसरी तरफ़ ग्रिमिल अब बर्क पहुँच चुका था। वो अपने दोस्तों को कहता है कि इन पागलों ने अपनी सबसे सेफ़ जगह छोड़ दी है। दैट मीन्स ये कहीं ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे। सभी लोग उस नए आइलैंड पे आके खुश थे क्योंकि ये जगह बड़ी थी और सुंदर भी थी। तो वो लोग अपना घर बसाने की सोचते हैं। लेकिन हिकअप वहाँ पे सभी लोगों को कहता है कि ये जगह टेम्परेरी है, जब तक मैं और टूथलेस हिडन वर्ल्ड नहीं ढूंढ लेते। रात होने पे जब सभी लोग सो रहे थे तो टूथलेस को कुछ आवाज़ आती है और वो बाहर निकल के देखता है तो उनके कैंप के आसपास लाइट फ्यूरी आ चुकी थी। लाइट फ्यूरी को फ्री करना एक प्लान था ताकि वो टूथलेस के पास जाके उसे हिकअप से दूर कर पाए। और अब टूथलेस लाइट फ्यूरी को देख के काफ़ी ज़्यादा खुश था और उसके पास आने की कोशिश कर रहा था। उसे इम्प्रेस करने के कारण वो कभी डांस कर रहा था तो कभी उसे हंसाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो बिल्कुल सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था। अब यहाँ पे हिकअप भी जाग चुका था और टूथलेस बार बार में हिकअप को देख रहा था। हिकअप यहाँ पे टूथलेस की हेल्प कर रहा था और फाइनली टूथलेस के पास में एक हिडन टैलेंट था। उसने एक छोटी सी लकड़ी उठाई और वहाँ पे लाइट फ्यूरी की ड्राइंग बना दी। ये चीज़ देख के लाइट फ्यूरी इम्प्रेस हो गई। वो दोनों पास आने ही वाले थे कि तभी वहाँ पे लाइट फ्यूरी हिकअप को देख लेती है और वो वहाँ से उड़ के चली जाती है। टूथलेस उसके पीछे उड़ने की काफ़ी कोशिश करता है, लेकिन वो ज़्यादा दूर नहीं उड़ पाता है। ये चीज़ देख के हिकअप भी परेशान था कि आखिर टूथलेस बेचारा अपनी डेट पे नहीं जा पाया और अब वो टूथलेस के लिए वापस से एक ऐसा विंग बनाता है जिससे कि टूथलेस खुद से उड़ सके। ये विंग देख के टूथलेस तो मानो हवाओं में था। हिकअप टूथलेस को बोलता है कि तुम जा सकते हो, लेकिन रात में जल्दी घर आ जाना। और अब टूथलेस लाइट फ्यूरी को ढूँढने के लिए निकल पड़ता है। ये दोनों आसमानों के अंदर अपने जलवे दिखा रहे थे और अब टूथलेस लाइट फ्यूरी के पास जो टैलेंट था, यानी कि इनविजिबल होने का, वो खुद भी ट्राई करता है और एक समय ऐसा आता है कि वो अपनी पूरी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करता है और उसके बाद में वो खुद इनविजिबल हो जाता है। और अब ये दोनों अपना आगे का सफ़र तय करने के लिए रेडी थे। यहाँ सभी लोग पार्टी कर रहे थे और हिकअप को शाबाशी दे रहे थे कि अच्छा हुआ तुमने ये नई जगह को ढूंढ लिया है, क्योंकि ये जगह पहले से अच्छी है। लेकिन हिकअप मन से खुश नहीं था, क्योंकि टूथलेस अभी तक वापस नहीं आया। अब ये सभी लोग सोचते हैं कि हम लोगों को इस मुसीबत की जड़ को ही खत्म कर देना चाहिए, यानी कि ग्रिमल को हमें मार देना चाहिए। इन सभी ने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने की पूरी प्लानिंग कर ली थी। ये सभी लोग ग्रुप बना के अपने अपने ड्रैगन्स पे साइलेंटली वहाँ पहुँच जाते हैं, जहाँ पे ग्रिमल रुका हुआ था। ग्रिमल जब हिकअप को देखता है तो वो बोलता है कि शिकार को शिकारी से दूर करना चाहिए, लेकिन तुम लोग तो खुद ही यहाँ पे आ चुके हो तो ठीक है, अब मरने के लिए भी रेडी रहना। और इसके बाद में ट्रिमल बाहर निकलने के सारे रास्ते बंद कर देता है, यानी कि हिकअप इसके साथ ही और सारे ड्रैगन्स यहीं पे फंस चुके थे।
और अब ग्रिमिल बताता है कि मेरे ड्रैगन्स इतने पावरफुल इसलिए हैं क्योंकि मैं इनका वैनम का डोज इन्हीं को देता हूँ, जिससे ये और ज़्यादा जहरीले और और ज़्यादा वाइल्ड बन सकें। और अब तुम भी देखो कि ये क्या क्या कर सकते हैं। ग्रिमिल के सारे ड्रैगन हिकअप और उसके साथियों के ऊपर अटैक करना शुरू करते हैं। वो जहरीला जलता हुआ लिक्विड इन लोगों के ऊपर उगलते हैं। लेकिन हिकअप और इसके दोस्तों की जान बचाने के लिए हिकअप के मॉम वालका पहुँच चुकी थी अपने ड्रैगन के साथ में और इसी के बाद में वो ऊपर की जाली खोल के सारी ड्रैगन्स हिकअप और उसके दोस्तों को बाहर निकाल लेती है। लेकिन वहाँ पे अभी भी एक लड़की पीछे ही रह गई थी। ये चीज इन्हें तब महसूस होती है जब ये लोग वहाँ आके रुकते हैं। यहाँ वो लड़की ग्रिमिल का पूरी तरीके से सर खा चुकी थी। ग्रिमिल पहली बार अपनी लाइफ में इतना परेशान हुआ होगा किसी की बातें सुनकर, लेकिन बातों ही बातों में उस लड़की के मुंह से उस ठिकाने का पता चल जाता है जहाँ पे ये लोग अभी रह रहे हैं, यानी कि वहाँ पे सारे लोग भी हैं और इसी के साथ में सारे ड्रैगन्स भी हैं। वो उस लड़की को बोलता है कि तुम इतना ज्यादा बातें करती हो कि तुम यहाँ रहने से अच्छा चली ही जाओ, और वो लड़की वहाँ पे अपने ड्रैगन पे बैठ के निकल जाती है। ये सब कुछ ग्रिमिल की प्लानिंग थी कि वो जहाँ भी जाएगी उसका पीछा करके वो ड्रैगन्स के घर का पता लगा लेंगे। यहाँ पे हिकअप और एस्ट्रिड उस लड़की को ढूंढने के लिए जब निकले थे तो उन लोगों को दुनिया का आखिरी छोर यानी कि वाटरफॉल मिल जाता है और स्टॉर्म फ्लाई उन दोनों को अपने साथ इसी हिडन वर्ल्ड के अंदर ले जाता है। वो हिडन वर्ल्ड इतना ब्यूटीफुल था कि इंसान उस जगह को डिजर्व ही नहीं करते हैं। वहाँ पे जब स्टॉर्म फ्लाई जाता है तो वो भी अपने अंदर चेंजेस देखता है। वो ड्रैगन अब और ज्यादा ब्यूटीफुल हो चुका था। वहाँ हर जगह छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा ड्रैगन था। और अब हिकअप देखता है कि यहाँ पे नाइट फ्यूरी और लाइट फ्यूरी दोनों ही हैं और यहाँ के हर ड्रैगन ने टूथलेस को अपना किंग बना लिया था। हिकअप फिर से अपने पास्ट में चला जाता है जहाँ पर उसके फादर उसे बताते हैं कि लाइफ में प्यार सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है। और तभी वहाँ पे एक ड्रैगन हिकअप और एस्ट्रिड को पहचान लेता है और वो उनके पीछे भागने लगता है। वो ड्रैगन हिकअप और एस्ट्रिड को मारने ही वाला था कि तभी वहाँ पे टूथलेस पहुँच जाता है हिकअप की जान बचाने के लिए और वो दोनों हिडन वर्ल्ड से बाहर निकल आते हैं। हिकअप टूथलेस से माफी मांगता है कि मेरे कारण तुम्हें अपना घर छोड़ के आना पड़ा। टूथलेस वहाँ पे कुछ मायूस तो था, लेकिन तभी वहाँ पे उसे लाइट फ्यूरी की आहट आती है और सभी लोग कहते हैं कि लाइट फ्यूरी इसका पीछा करते हुए यहाँ तक पहुँच चुकी है, यानी कि अब हम सब लोग एक फैमिली बन चुके हैं। लेकिन ये खुशियाँ बहुत लिमिटेड टाइम के लिए थी। वहाँ पे अब ग्रिमिल पहुँच चुका था उस लड़की का पीछा करते हुए और उसने लाइट फ्यूरी और नाइट फ्यूरी दोनों पे वैनम एरो चला दिए थे। इसी कारण वो दोनों बेहोश होके गिर जाते हैं। ग्रिमिल उन दोनों को पकड़ लेता है। सारी ड्रैगन्स इन दोनों को बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन तभी ग्रिमिल बड़ा सा एरो तान देता है लाइट फ्यूरी के ऊपर और वो टूथलेस को बोलता है कि बोलो तुम किंग हो ना, इन सारे ड्रैगन्स को बोलो कि मेरी बात माने। ना चाहते हुए भी टूथलेस को सारे ड्रैगन्स को रोकना पड़ता है और ये ऑर्डर देना पड़ता है कि इनके पीछे पीछे चलना शुरू कर दे।
ग्रिमिल वो वॉर ऑलमोस्ट आधी जीत चुका था, क्योंकि वो वहाँ से टूथलेस को भी ले गया था और इसके साथ में सारे ड्रैगन्स को भी। हिकअप को लगता है कि सब कुछ खत्म हो चुका है, लेकिन तब वहाँ पे एस्ट्रिड उसका साथ निभाने पहुँच जाती है और कहती है कि जरूरी नहीं है कि ये ड्रैगन है तो ही तुम हो, तुमने अब तक जो भी किया है वो खुद से किया है, तुम में खुद में भी इतना टैलेंट है कि तुम सब कुछ फिर से सही कर सकते हो। ये बात सुन के हिकअप मोटिवेट हो चुका था और अब उसे लगा था कि वो टूथलेस के बगैर भी सारे ड्रैगन्स को बचा सकता है। यहाँ ग्रिमिल ने अपने शिप पे सारे ड्रैगन्स को अरेस्ट कर लिया था और ग्रिमिल अपने फ्रेंड्स को कहता है कि मैं इन दोनों को भी मार दूंगा। उसके फ्रेंड्स कहते हैं कि ग्रिमिल तुमने धोखेबाजी की है, तुमने कहा था कि इन दोनों को पकड़ने के बाद में ये तुम हमें दे दोगे। ग्रिमिल जब टूथलेस को शूट करने वाला था कि तभी वहाँ पे हिकअप और इसकी टीम पहुंच जाती है, वो भी हवाओं में खुद के विंग्स लेके। और अब ये सब लोग एक टीम बन के इस पूरे शिप के ऊपर अटैक करने लग गए थे। हिकअप और उसके बाकी सारे लोग इस शिप के गार्ड्स को मारने लग गए थे और यहाँ पे फिर एक अच्छी खासी फाइट होने लग गई थी। यहाँ पे अब सारे ड्रैगन्स को इन लोगों ने छुड़वा लिया था। इस फाइट को देखते हुए ग्रिमिल वहाँ पे लाइट फ्यूरी के ऊपर बैठ के निकल जाता है, लेकिन हिकअप भी कहाँ पीछे रहने वाला था। वो सबसे पहले टूथलेस को फ्री करता है और उसके बाद में टूथलेस के ऊपर बैठ के ग्रिमिल का पीछा करता है। ग्रिमिल के सारे ड्रैगन्स टूथलेस को पकड़ लेते हैं और बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड करने वाले थे, लेकिन टूथलेस को किंग ऐसे ही नहीं कहा गया था। वो अपनी पूरी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है और उसके बाद में सबसे शानदार वाला इलेक्ट्रिसिटी शॉट देता है, जिसके कारण सारे ड्रैगन्स फेंट होके नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अभी भी ग्रिमिल हरकतों से बाज नहीं आता है। वो हिकअप के ऊपर शूट करने वाला था, लेकिन वो वैनम एरो जाके लग जाता है टूथलेस को। टूथलेस वहाँ हवा में गिरने लगता है तो उसे लाइट फ्यूरी बचा लेती है, लेकिन गिरते टाइम ग्रिमिल ने हिकअप को पकड़ लिया था। तो हिकअप के पास ये ऑप्शन था कि या तो लाइट फ्यूरी हमें बचा ले या फिर गिरते हुए टूथलेस को। और हिकअप डिसीजन लेता है कि वो टूथलेस को बचाएगा और वहां से लाइट फ्यूरी को फ्री कर देता है, जिसके कारण ग्रिमिल और हिकअप दोनों ही हवा के अंदर गिरने लगते हैं। लाइट फ्यूरी पहले जाके टूथलेस को बचाती है और उसके बाद में पानी में बस गिरने ही वाला था हिकअप, और तभी वहां पे हिकअप को भी बचा लेती है। ग्रिमिल ने वहां पे हिकअप का पैर पकड़ रखा था, लेकिन हिकअप ने अपना पैर फ्री कर दिया था, इस कारण ग्रिमिल सीधा जाके ओशियन में गिर जाता है। लाइट फ्यूरी ने टूथलेस और हिकअप दोनों की जान बचा ली थी। ये चीज देख के सभी लोग बहुत खुश थे। अब जब टूथलेस को होश आता है तो वो अपने पास में हिकअप और लाइट फ्यूरी को देख के खुश था, लेकिन तब तक हिकअप ने ये सोच लिया था कि हम लोगों ने हमारे बारे में सोचते हुए कभी तुम्हारे बारे में सोचा ही नहीं, तुम्हें तुम्हारे असली घर में रहना ही जरूरी है, वहाँ सारे लोग तुम्हारे जैसे हैं। और इसके बाद में हिकअप ना चाहते हुए भी अपने दिल पे पत्थर रख नाइट फ्यूरी को हमेशा के लिए गुड बाय कह देता है। बर्क के सारे लोगों ने अपने अपने ड्रैगन्स को अब फ्री कर दिया था।
नाइट फ्यूरी वहाँ पे एक बहुत बड़ा रॉड लगाता है और इसके बाद में वहाँ से सारे ड्रैगन्स अपने घर की तरफ चले जाते हैं, यानी कि वही हिडन वर्ल्ड जहाँ पे ये सारे ड्रैगन्स रहा करते हैं। कहानी पहुंच चुकी थी अब विंटर्स में, जहां हर जगह बर्फ जमी थी। और अब हम देखते हैं कि हिकअप ने भी शादी के लिए हाँ कर दी थी, यानी कि अब हिकअप की शादी हो रही थी एस्ट्रेट के साथ में। कहानी पहुंच चुकी थी कुछ सालों आगे, जहां पे हिकअप और एस्ट्रेट के दो बच्चे हो चुके थे और वो ये ड्रैगन स्टोरी अपने बच्चों को सुना रहा था। हिकअप एक बार एस्ट्रेट और अपने बच्चों के साथ में सैर कर रहा था और तभी वहाँ पे एक माउंटेन पे बैठे उसे टूथलेस दिख जाता है। टूथलेस वहाँ पे इंसानी बोट देखते ही अटैक करने की सोचता है, लेकिन कुछ ही देर के अंदर टूथलेस को पता चलता है कि ये और कोई नहीं बल्कि हिकअप है और उसे वो डॉग की जैसे चाटने लग जाता है। हिकअप वहाँ अपने बच्चों को आगे बुलाता है और कहता है कि बस अपने हाथ सीधे रखो। हिकअप के बच्चे अब टूथलेस को टच करते हैं, यानी कि पहली बार एक ड्रैगन को छूना। और अब ये सभी लोग हवाओं में उड़ रहे थे, जहाँ पे एस्ट्रेट का ड्रैगन यानी कि स्टॉर्म फ्लाई भी आ चुका था। और इसी के साथ इस सीरीज की हैप्पी एंडिंग होती है। तो गाइज आप सभी लोगों को ये ट्रायोलॉजी कैसी लगी है मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आप सभी लोगों से मैं जल्द ही अगली मूवी में मिलती हूँ। तब तक के लिए टाटा।